जय हिंद दोस्तों, ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था बनाना, क्योंकि देखिए कोई भी क्लास का स्टूडेंट हो, चाहे वो टेंथ का हो, ट्वेल्थ का हो, या फिर बीटेक हो, या फिर कोई भी इलेक्ट्रिकल से जुड़े कोई भी स्टूडेंट हो या फिर इंटरेस्टेड हो, उनके लिए दिमाग में हमेशा ये सरदर्द बना रहता है कि आखिर resistance, reactance, impedance, इन तीनों में लोगों को काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है। तो आज वो कन्फ्यूजन मैं दूर करने वाला हूँ। इतने ईजी वे में समझाया हूँ कि आपको एक बार देखने के बाद पूरा समझ में चला आएगा और कभी भी कन्फ्यूजन होगा ही नहीं। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो चाहे resistance हो, reactance हो या फिर impedance हो, इन सब का जो हम लोग मेजर करते हैं उसको हम लोग ओम में मेजर करते हैं। तो ये चीज़ आप एक चीज़ समझ लीजिए कि इन तीनों का अलग अलग यूनिट नहीं होता है, एक ही यूनिट होता है ओम। तो इन सबको हम लोग क्या करते हैं, ओम में मेजर करते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग अच्छा समझते हैं, चलिए वीडियो को अच्छा से देखते हैं। सबसे पहले तो हम लोग दो वायर लेंगे, एक लेंगे लाइव का, एक लेंगे न्यूट्रल का, ठीक है। इन दोनों के बीच में क्या करेंगे, एक वायर कनेक्ट कर देंगे। एक वायर कनेक्ट कर देने से क्या करेगा, ये हमारा शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से एक वायर और लेते हैं, एक लाइव एक न्यूट्रल, और इसमें क्या करते हैं कि हम लोग एक बल्ब को कनेक्ट कर देते हैं। तो बल्ब के भी अंदर कुछ resistance होता है, तो वही resistance यहाँ पे शो कर दिए। तो यह शॉर्ट सर्किट ना होने के बजाय यहाँ पे क्या होगा कि ये हमारा बल्ब ग्लो कर जाएगा, मतलब कि ये हमारा बल्ब जल जाएगा। जबकि यहाँ पे क्या कर रहा है, हमारा शॉर्ट सर्किट कर रहा है, और यहाँ पे बल्ब का जो resistance होता है वो लगाने से क्या कर रहा है, ये ग्लो कर जा रहा है। तो ये क्या हो गया, एक प्रकार का हमारा ये लोड हो गया। ठीक उसी प्रकार से resistance, reactance और impedance ये भी एक प्रकार के क्या हमारे लोड हैं। तो चलिए फिर एक एक करके तीनों को हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे resistance को। तो चलिए resistance को समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक एसी सप्लाई लेंगे। एसी सप्लाई में क्या होता है कि हमारा इसमें resistor जोड़ते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, resistor जोड़ेंगे। तो देखिए resistor जोड़ने से क्या होता है कि जैसे इसमें हम लोग करंट सप्लाई देंगे तो यहाँ पे क्या करेगा, ये करंट का अपोज करेगा, ठीक है। ये resistor जो है वो क्या करेगा, करंट का अपोज करेगा, और करंट अपोज करने से कारण क्या होगा, यहाँ पे हीट जनरेट होगा, और हीट जनरेट जनरेट होने के कारण यहाँ पे ये बल्ब हमारा क्या होगा, मतलब कि ये वायर क्या होगा, हमारा ग्लो कर जाएगा, ठीक है। और ग्लो होकर मतलब कि ये लाइट प्रोड्यूस करेगा। तो एक चीज़ समझ लिए, जितना भी हमारा उपकरण है जो कि क्या करेगा, electricity देने के बाद क्या करेगा, हमारा लाइट ग्लो करेगा, मतलब कि हीट देगा, हीट देगा और लाइट देगा, उसको हम लोग क्या करते हैं, resistance में मेजर करते हैं। उसका हम लोग क्या करते हैं कि resistance में मेजर करते हैं, ठीक है। और इसको हम लोग रेजिस्टिव लोड में रखते हैं, resistance में मेजर करते हैं, आर से डिनोट करते हैं, और रेजिस्टिव लोड में इसको हम लोग चेक करते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ इतना समझिए कि जो भी उपकरण है जिसमें से हमारा क्या होगा कि लाइट प्रोड्यूस होगा, उसको हम लोग रेजिस्टिव लोड में रखते हैं और उसको हम लोग resistance में चेक करते हैं, ठीक है।
अब दूसरा हम लोग देखते हैं reactance का। तो reactance में क्या करते हैं कि हम लोग फिर उसी तरह से सप्लाई देते हैं, ठीक है। और पिछला बार में हम लोग क्या करते हैं, resistor कनेक्ट किए थे, इस बार हम लोग inductor को कनेक्ट करेंगे, ठीक है। इस बार हम लोग क्या कर देंगे, inductor को कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे। अब inductor कनेक्ट करने से क्या होगा कि देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझिए कि मान लीजिए कि एक हमारा मोटर है, मोटर के अंदर क्या होता है कि हमारा स्लॉट्स बने होते हैं, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि कॉपर का वाइंडिंग किया हुआ रहता है, ठीक है। तो जब हम लोग सप्लाई देते हैं तो क्या करता है, ये वाइंडिंग अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है, जिस कारण क्या होता है रोटर पर फोर्स लगता है, रोटर मूव कर जाता है। आप इस प्रकार भी थोड़ा समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि हमारा परमानेंट मैग्नेट है नॉर्थ और साउथ, तो इसके अगल बगल क्या होते हैं कि पहले से हमारे मैग्नेटिक फील्ड होते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है कि जब जब हम सप्लाई देते हैं तभी ये हमारा क्या होता है कि मैग्नेट की तरफ करता है, मतलब कि ये इंडक्टिव सर्किट में आता है। तो ठीक है, जो inductor होता है तो जैसे इसमें हम लोग जब सप्लाई देंगे तो ये भी क्या है हमारा एक inductor है, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं किससे, inductor को हम लोग एक्स से डिनोट करते हैं। और ये जब सप्लाई देंगे इसमें तो क्या होगा, ये इंडक्टिव सर्किट की तरफ बिहेव करेगा, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार का क्या हो गया, हमारा लोड हो गया। अब इसमें दो तरह के लोड होते हैं, एक जो हमारा ये होता है वो क्या होता है, दो तरह के लोड होते हैं। पहला जो कि अभी हम लोग समझाएं कि मान लीजिए किसी भी सर्कुलर कॉइल में क्या करेंगे हम लोग, अगर एसी सप्लाई देंगे तो इसके अगल बगल मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा, ठीक है। और दूसरा जो होता है कि वो हमारा क्या होता है कि capacitor लगा कर करते हैं। मान लीजिए सप्लाई दे दिए और यहाँ पे क्या होगा कि हम लोग इसमें capacitor कनेक्ट कर देते हैं, तो capacitor भी एक प्रकार का क्या हो गया, हमारा लोड ही हो गया, ठीक है। और इसको भी हम लोग डिनोट करते हैं एक्स से, ठीक है, क्योंकि ये भी क्या करेगा, हमारा करंट को अपोज कर देता है, करंट को कम कर देता है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा समझिए कि अगर सी लगा दिए तो ये हो गया capacitor के लिए एक्स सी, ये हमारा क्या capacitor को, ये हमारा capacitor को शो करता है एक्स सी। और अगर एल लगा दिए एक्स एल, तो एक एल क्या होता है, ये हमारा इंडक्टिव सर्किट को शो करता है। जैसे कि मोटर हो गया तो इतना चीज़ समझ लीजिए जो भी हमारा मोटर आते हैं वो होता है हमारे इंडक्टिव सर्किट में एक्स एल, और capacitor भी क्या हो गया, एक प्रकार का हमारा लोड हो गया, तो होता है एक्स सी। तो आप समझ लीजिए कि resistance में क्या होता है कि जो हमारा हीट देता है या लाइट देता है उसको हम लोग resistance में मेजर करते हैं, और reactance में जो भी क्या होता है कि हमारा मैग्नेटिक फील्ड बनाता है तो उसको हम लोग इंडक्टिव सर्किट हम लोग बोलते हैं, उसको inductor में रखते हैं, ठीक है। और सबको हम लोग किसमें मेजर करते हैं, ओम में। अब तीसरा आते हैं हम लोग impedance पे। देखिए impedance कुछ नहीं है, impedance बेसिकली इन सब का कॉम्बिनेशन है, ठीक है, जिसको हम लोग किससे मेजर करते हैं, जेड से डिनोट करते हैं, मतलब कि इसको हम लोग जेड से डिनोट करते हैं। मेजर तो हम लोग सबको ओम ही से करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए कि मान लीजिए ऐसी सप्लाई है और यहाँ पे क्या है, कि इन सबको कॉम्बिनेशन करेंगे, सीरीज सर्किट में जोड़ेंगे। मान लीजिए कि resistor जोड़ दिए, ठीक है, फिर inductor जोड़ दिए और फिर capacitor जोड़ दिए। मान लीजिए कि सबको हम लोग एक ही में जोड़ दिए, इन तीनों का जो कॉम्बिनेशन होता है उसी को हम लोग क्या करते हैं, impedance कहते हैं, और जिसको डिनोट करते हैं जेड से। आप दो को भी जोड़ सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे सिर्फ resistor और inductor को जोड़ दिए, तब पर भी क्या कहलाएगा हमारा, ये कहलाएगा impedance, जिसको हम लोग जेड से डिनोट करते हैं। तो बस यही था आज की वीडियो में। आशा है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद भी आया हो और पूरी तरह समझ में भी आ गया हो। अगर नहीं समझ में आया तो कुछ भी तो कमेंट करिए, मैं उस पर अच्छा सी वीडियो और भी बना दूंगा। तब तक के लिए बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।